Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की हम वीडियो में पढ़ने वाले हैं भारत की संपूर्ण राज्य व्यवस्था के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप सी टेट एस टेट की तैयारी कर रहे हो तो आपके पास बुक पढ़ने का टाइम नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहला क्वेश्चन आता है, भारतीय सभा की अंतिम बैठक कब हुई? तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को अपना जो वीडियो का टाइम है उसको इंक्रीज करके भी स्पीडली भी देख सकते हैं। आप जैसे चाहे इस वीडियो को देख सकते हैं। इसके ऑप्शन है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को और उन्नीस सौ उनचास को या उन्नीस सौ पचास, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो सारे ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। आपका टाइमिंग होता है शुरू। जिस जिसको इस क्वेश्चन का आंसर पता है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो इसका आंसर है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, आपात उपबंध संविधान के किस भाग में सम्मिलित है? यानी कि जो आपातकालीन होता है वो संविधान के किस भाग में सम्मिलित है? भाग 18 में, भाग 17 में या भाग 16 में सम्मिलित है। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करें, आपके लिए वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो इसके लिए आपकी काउंटिंग शुरू होती है। आपको जिस जिस क्वेश्चन का आंसर पता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इसका आंसर है फर्स्ट, यानी भाग अठारह में। तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है? तो फ्रेंड्स, इसके ऑप्शन है आपके सामने। सबसे पहले आता है आठवीं अनुसूची में, या फिर नौवीं अनुसूची में, या फिर दसवीं अनुसूची में। तो इसके लिए आपका टाइमिंग होता है शुरू। तो सोचिए और मुझे भी कमेंट करके बताना है कि आपको किस किस क्वेश्चन का आंसर पता था। फ्रेंड्स, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करें। इसका आंसर है नौवीं अनुसूची में। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में अंतःकरण की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद द्वारा की गई है? तो इसके ऑप्शन है आपके सामने अनुच्छेद 25, अनुच्छेद 24 और अनुच्छेद 26। तो इसके लिए आपके सामने काउंटिंग होती है शुरू। तो सोचिए कि इसका आंसर क्या है। अगर आपको जिन क्वेश्चन का आंसर पता है उनका कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि आपको इन क्वेश्चन का आंसर पता था। तो ये इसका आंसर है आपके सामने स्क्रीन पर अनुच्छेद 25। ठीक है, तो इसका आंसर है अनुच्छेद 25। फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करें। अगर आप चाहते हैं कि मैं राज्य व्यवस्था के बारे में डिटेल में आपको ये टॉपिक्स कराऊं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत के किस उपराष्ट्रपति का निधन कार्यकाल के दौरान हुआ था? Doctor Krishnakant, doctor Krishnamurthy, doctor Krishna Krishna Ramayan. तो फ्रेंड्स, ये सारे ऑप्शन आपको कंफ्यूज करने वाले हैं, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसके लिए आपके सामने काउंटिंग शुरू होती है। तो सोचिए आपके कौन सा इसका आंसर हो सकता है। तो इसका आंसर है डॉक्टर कृष्णकांत, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन है जो आपका ये सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, राज्य भाषा विभाग किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? यानी कि जो राजभाषा विभाग है वो किस मंत्रालय के अधीन काम करता है? गृह मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि मैं आप भारत की राज्य व्यवस्था के बारे में डिटेल में आपको ये टॉपिक्स कराऊं तो मुझे कमेंट कर कर जरूर बताएं। तो इसका आंसर है गृह मंत्रालय। जो राज राजभाषा विभाग है वो गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। तो आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जो लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe करना बिल्कुल नहीं भूलना। चैनल को रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसका ऑप्शन है एट, सेवन एंड सिक्स। तो इसके लिए काउंटिंग शुरू होती है। तो देखते हैं इसका आंसर कौन सा है। इसका आंसर है सेवन। तो जो लोक लेखा समिति है उसके उसके अंदर जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं वो होते हैं सेवन। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रथम राष्ट्रीय आपात की घोषणा कब की गई? यानी कि प्रथम जो राष्ट्रीय आपातकाल हुआ था वो उसकी घोषणा कब की गई थी? 26 अक्टूबर उन्नीस को, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। तो इसके लिए आपके सामने काउंटिंग शुरू होती है। आप में से बहुत ज़्यादा बहुत सारे लोगों को इसका आंसर जरूर पता होगा। जिसको पता है वो जो वो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताए इसका आंसर। तो इसका आंसर है छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ। और छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में सबसे पहले आपातकालीन घोषणा की आ, आ, काल की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है आपके सामने गणेश वासुदेव मावलंकर, गणेश वासुदेव, गणेश मावलंकर। तो फ्रेंड्स, आपको इस क्वेश्चन में बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, क्योंकि एक सारे ऑप्शन एक जैसे दिए हुए हैं, लेकिन आपको अगर सही से इसका कंप्लीट नाम पता होगा तो आप बिल्कुल भी इस क्वेश्चन को गलत नहीं करोगे। तो इसका आंसर है फर्स्ट, यानी कि गणेश वासुदेव मावलंकर है लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जो बयालीसवां संशोधन हुआ था वो कब किया गया था? आप सभी को याद होगा कि बयालीसवां संशोधन कौन सा था। जिसको पता है वो मुझे ज़रूर बताए कि बयालीसवां संशोधन कौन सा था, कमेंट करके। मुझे तो पता है, आप बताइए। उसका ऑप्शन है आपके सामने नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, नाइनटीन सेवेंटी एट में। तो जो बयालीसवां संशोधन हुआ था वो हुआ था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स सिक्स में हुआ था। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राज्यसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? यानी कि जो राज्य राज्यसभा है उसका सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? सबसे पहला ऑप्शन आता है तीस वर्ष, बत्तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष। तो देखते हैं आप में किस किस को इस क्वेश्चन का आंसर पता है, वो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। तो आपके सामने काउंटिंग हो गई है शुरू। तो इसका आंसर आता है तीस वर्ष, यानी कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम तीस वर्ष की आयु होनी जरूरी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया था? यानी कि जो हमारी संविधान सभा है उसने राष्ट्रीय ध्वज का जो प्रारूप था उसको कब अपनाया था? तो इसका ऑप्शन है आपके सामने बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, उन्नीस सौ अड़तालीस को, उन्नीस सौ उनचास। फ्रेंड्स, जो सी टेट एस टेट के लिए जो एग्जाम है राज्य व्यवस्था से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आते हैं तो आप उन क्वेश्चन को इस वीडियो के थ्रू कर सकते हो। मैं आपको इन तीन पार्ट्स में इस संपूर्ण राज्य व्यवस्था कराने वाली हूँ। तो इसका आंसर है बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को गाने का समय कितना है? यानी कि जो हम वंदे मातरम गीत है जिसको गाने का समय कितना है? तो इसके लिए आपके सामने ऑप्शन है एक मिनट पाँच सेकंड, एक मिनट बावन सेकंड, एक मिनट पचास सेकंड। तो फ्रेंड्स अच्छे से सोचकर इस क्वेश्चन का आंसर तो इसके लिए आपके सामने देख रहे हो काउंटिंग हो गई है स्टार्ट। तो फ्रेंड्स अच्छे से इस क्वेश्चन का सोचकर आंसर दीजिएगा। इसका आंसर है एक मिनट पाँच सेकंड, यानी कि वंदे मातरम को गाने का समय है एक मिनट पाँच सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? यानी कि जो भारतीय संघ है उसकी जो कार्यपालिका है उसकी शक्ति है वो किसके अंडर आती है, राष्ट्रपति के या उपराष्ट्रपति के या प्रधानमंत्री के? तो आपके सामने इस क्वेश्चन के आंसर के लिए काउंटिंग हो गई है स्टार्ट। तो फ्रेंड्स अच्छे से सोचिए इसका आंसर क्या हो सकता है। आ, इसका आंसर है राष्ट्रपति, यानी कि जो राष्ट्रपति है उसके अंदर ही भारतीय संघ की जो कार्यपालिका की शक्ति है राष्ट्रपति के अंडर ही आती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सबके सामने, राज्यसभा का पहली बार गठन कब हुआ था? यानी कि जो राज्यसभा है उसका पहली बार गठन कब किया गया था? उसके लिए आपके सामने ऑप्शन है तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को, चार अप्रैल उन्नीस सौ बावन को, पाँच अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। तो फ्रेंड्स सारे ऑप्शन आप देख रहे हो बहुत ही ज़्यादा क्लोज हैं एक दूसरे के, तो इसमें आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आपको अगर सही आंसर पता है तो बिल्कुल आप करेक्ट करके आने वाले हो सी टेट, एस टेट या एस एस सी जो भी आप टेस्ट देने जा रहे हो। तो इसका आंसर है फर्स्ट, यानी कि तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को राज्यसभा का पहली बार गठन हुआ था। तो इसके बाद आता है नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है, जो सेवाओं पर कर लगता है, यानी कि जो कर का प्रावधान था, यानी जो टैक्स लगाने की जो क्रिया थी उसका स, स, किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया था? ठीक है फ्रेंड, तो इसके लिए ऑप्शन है आपके सामने 88, 89 या 90, यानी कि जो संशोधन है हमारे अट्ठासी, नवासी और नब्बे। तो इसमें से कौन सा आंसर है आपके सामने आप स्क्रीन पर देख सकते हो, काउंटिंग भी शुरू हो गई है। तो इसका जिसको इसका आंसर पता था वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता था। तो इसका आंसर है 88वें संशोधन में कर का जो प्रावधान था वो किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया था? यानी कि जो दिल्ली को राजधानी बनाया बनाने का जो फैसला था वो किस संविधान संशोधन में किया गया था? इसके लिए आपके सामने ऑप्शन है 69 संशोधन, 66 संशोधन या 70 संशोधन। तो फ्रेंड्स जो दिल्ली है उसको राजधानी बनाने का जो कार्य था, यानी कि जो फैसला था वो किस संशोधन में किया गया था किया गया था? तो इसका आंसर है 69 संशोधन, यानी कि जो हमारा 69 वाला जो संशोधन था उसमें दिल्ली को राजधानी घोषित किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, संविधान के किस भाग में नागरिकता से संबंधित प्रावधानों का वर्णन किया गया है? यानी कि जो नागरिकता से रिलेटेड जो भी हमारे कानून से या जो भी हमारे प्रावधान है उसको संविधान के किस भाग में दिया गया है? भाग एक में, भाग दो में या भाग तीन में? तो फ्रेंड्स अगर आपको पता है कि नागरिकता कानून है हमारा किस भाग में आता है, यानी किस पार्ट्स में आता है, तो आप इसका आंसर को आसानी से कर सकते हो। तो इसका आंसर है भाग सेकंड, यानी कि जो पार्ट टू है उसके अंदर हमारी जो नागरिकता है यानी कि सिटीजनशिप का के बारे में वर्णन किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन कब किया गया? यानी कि जो भारतीय संविधान है उसका निर्माण करने वाली जो संविधान सभा है उसको कब बनाया गया था? तो इसका ऑप्शन है आपके सामने वर्ष 1946 में, वर्ष 1947 में, वर्ष 1945 में। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें और शेयर आप ज़रूर करें इस वीडियो को। तो इस क्वेश्चन के आंसर का है फर्स्ट, यानी कि वर्ष 1946 में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, संविधान सभा के कुल 389 सदस्यों में से प्रांतों के लिए निर्धारित कितने सदस्यों के लिए चुनाव हुए? यानी कि जो 389 सदस्य हैं संविधान सभा के, उनमें से कितने सदस्य ऐसे थे जिनको प्रांतों के चुनाव के लिए बोला गया था, यानी जो चुनाव लड़ सकते थे। तो इसके सामने के लिए आपके सामने ऑप्शन है 295 सदस्य, 296 या 297 सदस्य। तो इसका आंसर है 296 सदस्य जिनको प्रांतों में चुनाव लड़ने के लिए अधिकार दिया गया था संविधान के और 389 सदस्यों में से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसके किसे संबोधित करते हुए देता है? यानी कि जो हमारा राष्ट्रपति है अगर वो अपना त्याग पत्र देता है तो वो किसको संबोधित करते हुए देता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या देश को? तो इस क्वेश्चन में जो पहला ऑप्शन है वो तो पहले से ही रिजेक्ट हो जाता है, क्योंकि राष्ट्रपति या राष्ट्रपति को ही संबोधित करते हुए त्यागपत्र थोड़ी देगा। तो इसका आंसर है उपराष्ट्रपति। तो जब और राष्ट्रपति अपना जो त्यागपत्र देता है तो वो उपराष्ट्रपति को संबोधित करते हुए अपना त्यागपत्र देता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, आ, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के अधिकारिता में आता है? यानी कि जो दो हमारे द्वीप समूह है अंडमान और निकोबार, वो किस न्यायालय के अधिकारिता यानी न्यायालय के अंडर आता है? यानी कि कोलकाता उच्च न्यायालय, आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय या दिल्ली उच्च न्यायालय। तो फ्रेंड्स आपके सामने जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्लोज ऑप्शन है, तो ज़रा सोचकर इसका आंसर दीजिएगा और इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा। तो इसका आंसर है कोलकाता उच्च न्यायालय, जिसको हम कलकत्ता उच्च न्यायालय भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अब कि जो प्रेस है उसकी जो स्वतंत्रता का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? यानी कि जो प्रेस है उसका जो स्वतंत्रता है यानी कि जो फ्रीडम दी गई है उसके बारे में वर्णन किस अनुच्छेद के अंदर किया गया है? अनुच्छेद 20 या अनुच्छेद 19 ए, अनुच्छेद 21, यानी कि ट्वेंटी नाइनटीन ए और या 21। तो इसके सामने लिए आपके सामने काउंटिंग शुरू हो गई है। तो फ्रेंड्स जरा सोच के इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। इसका आंसर है 19 ए, यानी कि जो प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन अनुच्छेद उन्नीस ए के अंतर्गत किया गया है। फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, स्वतंत्रता के बाद सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया? यानी कि जो हमारे देश की जब देश को स्वतंत्र हुआ था तो उसके बाद सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था, यानी सबसे पहला जो राज्य था वो कौन सा बना था? आंध्र प्रदेश 1953 या कोलकाता या दिल्ली। तो आपके सामने तीन ऑप्शन स्क्रीन पर दिए हुए हैं। सोचिए कि इसका आंसर क्या हो सकता है कि कौन सा राज्य था जो सबसे पहले बनाया गया था। तो इसके लिए आपके सामने आंसर है आंध्र प्रदेश 1953। आंध्र प्रदेश को सबसे पहला राज्य घोषित किया गया था और इसको 1953 में घोषित किया गया था सर्वप्रथम राज्य। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है? जो दल बदल से संबंधित करता है जो प्रावधान है उसको किस अनुसूची के अंतर्गत वर्णन किया गया है? तो इसके लिए आपके सामने ऑप्शन है टेन अनुसूची यानी दसवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची या बारहवीं अनुसूची। तो सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे अनुसूचित लिख गया है ग्यारहवीं का जगह ग्यारहवीं में, तो इसको इग्नोर कीजिएगा। तो आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो इसका आंसर है दसवीं अनुसूची, यानी कि जो दसवीं अनुसूची है उसके अंदर दल बदल से संबंधित प्रावधानों का वर्णन किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, जो मौलिक कर्तव्य है और मौलिक कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा पर संविधान में सम्मिलित सम्मिलित किया गया था, यानी कि कौन सी समिति थी जिसने मौलिक कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित करने के लिए कहा था। तो सबसे पहले आता है सरदार स्वर्ण सिंह समिति, सरदार सिंह सरदार सिंह समिति, सिंह समिति। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो तीनों नाम एक जैसे हैं, इसमें आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सारे जो नाम है एक ही पर्सन के नाम है। तो इसका कंप्लीट नाम है जो सरदार स्वर्ण सिंह समिति, तो यही इसका आंसर है। इन्होंने ही जो मौलिक कर्तव्य है उनको संविधान में सम्मिलित करने के लिए पहले सबसे पहले कहा था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत के के संविधान के किस प्रावधान को संविधान की आत्मा कहा जाता है? यानी कि जो भारत का जो संविधान में उसके अंदर जो प्रावधान किए गए हैं उसके प्रावधान को मतलब कौन सा है जिसको भारत की आत्मा कहा जाता है, यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक अधिकारों का उपचार, अनुच्छेद 32 अधिकारों का उपचार। तो फ्रेंड्स ये सारे ऑप्शन भी आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा क्लोज है। तो इसका आंसर है सेकंड, यानी कि संवैधानिक अधिकारों का उपचार जिसको अनुच्छेद 32 में वर्णन किया गया है, इसको भारत के संविधान के प्रावधान के अंतर्गत भारत की आत्मा कहा जाता है। तो इसके फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को मेरे को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि जो मैं भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित ये सारे टॉपिक्स आपको डिटेल में कराऊँ तो मुझे कॉमेंट कर कर जरूर बताएं। फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि ये सीटेट एसटेट सभी में आते हैं। तो फ्रेंड्स।